गाइस यार एक गेम की आईडी जिसमें यार हम लोग बहुत ज्यादा अपना टाइम स्पेंड करते हैं, अपने नए नए दोस्त बनाते हैं एंड भाई उसमें बहुत ज्यादा पैसे भी खर्च करते हैं कि भाई हम अपने दोस्तों के सामने कूल दिखें। एंड भाई एक टाइम पे यार वो बैन हो जाए तो मैं समझ सकता हूँ यार कितना ज्यादा बुरा लगता होगा। गाइस यार मेरा जो मेन अकाउंट था जिसका लेवल सिक्सटी कुछ था, भाई वो आज से एक साल पहले बैन हो गया था। एंड मैंने क्या कुछ स्टेप्स लिए और मेरे को कैसा फील हुआ और मैं इस चीज से कैसे बाहर निकला, भाई आज सब कुछ इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ। तो यार इस वीडियो को पूरा देखना। भाई जिन लोगों की भी आईडी बैन हुई है ना, कसम से यार उन लोगों के लिए तो वीडियो बहुत ही ज्यादा अच्छी होने वाली है, क्योंकि उनको पता चल जाएगा कि भाई उन्होंने क्या मिस्टेक करी, क्या नहीं करनी चाहिए एंड आपकी आईडी UNBAN कैसे होगी। और भाई जिन लोगों की आईडी बैन नहीं हुई है यार वो लोग भी देखना, क्योंकि यार मैंने इसमें बताया कि आप लोग क्या क्या मिस्टेक ना करें जिससे आपकी आईडी बैन हो सकती है। चलिए तो यार स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। बेसिकली यार मैं एक वेडिंग में गया था एंड वहां पर भाई मेरा एक दोस्त था बहुत पुराना, मतलब कभी बचपन में मिले होंगे, उससे यार मैं मिला, ठीक है। उसने भाई सिंपली मेरे से हाथ बात मिलाया और हमारी थोड़ी बहुत बातें हुई जैसे होती है भाई नॉर्मली फ्रेंड्स में। देन उसके बाद हमारी बातें स्टार्ट हो गई भाई फ्री फायर में। तो मैंने उसको बताया कि यार मेरा एक छोटा सा यूट्यूब चैनल भी है, तो यार वो बंदा खुश हो गया, ठीक है, कसम से। उसने मेरे को बताया कि भाई वो पूरे दिन तो फ्री फायर खेलते रहता है क्योंकि उसके स्कूल्स की छुट्टी चल रही है, और बोल रहा था कि भाई मैंने एक आईडी का तीस लेवल जो है दो से चार दिन में ही कर दिया था। एंड भाई मैं बहुत ज्यादा खुश हो गया, मैंने कहा सही है यार बंदा पूरे दिन फ्री फायर खेलता है। देन उसने मेरे से कहा यार मैं फ्री फायर तो पूरे दिन खेलता हूँ बट मेरे पास कोई अच्छी सी आईडी नहीं है। और भाई उसने फिर मेरे से कहा कि आप अपनी आईडी मेरे को दे दो, जिससे कि यार आपकी आईडी का मैं लेवल इंक्रीज कर दूंगा एंड मेरे पास कलेक्शन में बहुत ज्यादा चीजें हो जाएंगी। यार मेरी आईडी में ना उस टाइम पे बहुत सारी चीजें थी, कसम से बहुत ज्यादा पैसा उड़ाया था, हुआ था मैंने उस आईडी में। एंड कसम से मैंने सोचा यार मेरी आईडी का लेवल भी इंक्रीज हो जाएगा, सिक्सटी लेवल से यार कोई आईडी मतलब प्रो नहीं दिखती है। मैंने सोचा यार मेरी आईडी का लेवल सत्तर कर देगा भाई बंदा, पूरे पूरे दिन खेलता, दो चार महीने में ही हो जाएगा। एंड मैंने यार इसी लालच में आके भाई उस बंदे को आईडी दे दी। दो दिन तक तो यार उसने मेरी आईडी से बहुत ही ज्यादा अच्छे से खेला, मतलब पूरी पूरी रात ऑनलाइन आया। और भाई कसम से यार उस बंदे ने ना मेरे सारे के सारे जो मिशन पेंडिंग में पड़े हुए थे उस टाइम पे कोई इवेंट चल रहे थे, सब कुछ क्लियर कर दिया था भाई। मैंने सोचा मेरी आईडी ना सही हाथों में चली गई है, अब मेरे को कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि यार देखो पढ़ाई के साथ स्टडीज के साथ मैं बहुत ज्यादा बिजी रहता हूँ भाई, यूट्यूब चैनल के साथ साथ मेरे को गेम भी थोड़ा बहुत खेलना पड़ता था, तो यार मैं गेम की ज्यादा टेंशन नहीं लेता था, बस मैं थोड़ी बहुत वीडियोस बनाता था और अपनी स्टडीज पे फोकस कर रहा था। तभी भाई उस बंदे ने एक दिन ना एक बंदे से कस्टम लगा लिया। उसने मेरे को फोन किया कि भाई क्या मैं तुम्हारी आईडी से कस्टम खेल सकता हूँ? मैंने कहा हाँ भाई खेल ले, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और भाई उसने मेरी आईडी से कस्टम खेले, वो हार गया, मेरे को तब भी कोई दिक्कत नहीं हुई। उसने फिर अपने दोस्तों के साथ टू बी टू भी करे, वो भी हार गया भाई वो। तो कसम से भाई उसको इतना बुरा लगा ना, उसने यूट्यूब पे गया वो और उसने कुछ उल्टा सीधा हैक वैक लगाया एंड भाई वो कस्टम तो जीत गया, पर यार मेरी आईडी उसने बैन करा दी भाई। कसम से यार बहुत ही ज्यादा दुख हुआ था। एंड उसने मेरे को ये भी नहीं बताया कि मैंने आपकी आईडी में कुछ हैक वैक लगाया। जब मेरी आईडी बैन हुई ना, कसम से मेरी आईडी ओपन नहीं हुई। देन उसके बाद यार मेरे को बहुत ज्यादा गुस्सा आया, मैंने सीधे उसी को कॉल लगाया क्योंकि यार मैंने उसी को अपनी आईडी दी थी। उसने मेरे को बताया कि जब यार वो यूट्यूब पर गया ना, उसने देखा कि भाई उसके नीचे लिखा था कि आपकी आईडी बैन नहीं होगी, आप लोग ये फाइल ये इंजेक्टर एपीके यूज कर सकते हो।
ऐसा कुछ उसने भाई यूज़ किया था। सबसे पहले गाइस अगर आप लोगों ने भी ऐसा कुछ यूज़ किया है ना तो प्लीज़ यूज़ मत करना, क्योंकि यार ये बिल्कुल भी सेफ नहीं होते हैं। उसने तो इंजेक्टर से ही पता नहीं कौन सा खतरनाक वाला हैक लगाया था। आपकी आईडी में कुछ ऐसा लिख के आता है कि भाई आपकी आईडी जो है अब नॉर्मल एक्टिविटीज करके फाइंड करी गई है, जिसको यार चाहे तो गरेना कुछ टाइम बाद यहाँ पर UNBAN कर देगा, बट यार मेरे अकाउंट में कुछ लिख कर ही नहीं आता, मतलब वहाँ पर सर्कल घूमते रहता है एंड कुछ टाइम बाद ऐसा दिखाता है कैन नोट ओपन करके कुछ भाई मैसेज दिखाता है कसम से, और मेरी आईडी शायद ही कभी UNBAN हो। मैंने फ्री फायर को अपनी आईडी का मेल भेजा था तो भाई उन्होंने ये भी नहीं कहा कि भाई आपकी आईडी को हम फ्यूचर में कभी देखेंगे अगर ऐसा कुछ हुआ। उन्होंने तो डायरेक्ट बोल दिया आपकी आईडी जो है परमानेंटली बैन है। बट यार आपकी आईडी में ऐसा कुछ लिख के आता है तो शायद थोड़े बहुत चांसेस हैं कि आपकी आईडी UNBAN हो जाए। तो भाई कसम से यार मैं ना बहुत ज़्यादा सैड हो गया था, क्योंकि यार आप लोग खुद सोचो यार जिस आईडी पे मैंने इतना ज़्यादा टाइम लगाया, इतना ज़्यादा खेला भाई, अपने नए नए दोस्त बनाए, उस आईडी में बहुत सारे यूट्यूबर्स को भी मैंने फ्रेंड बना रखा था, भाई वो आईडी बैन हो गई थी। कसम से यार दो दिन तक तो मुझे समझ में ही नहीं आया कि मैं क्या करूँ, मैंने गेम भी नहीं खेला। और भाई तब मैं आपको बताता हूँ कि पूरा यूट्यूब भाई मैंने छान मारा, हज़ारों बंदे भाई उल्टी सीधी चीज़ें बता रहे हैं, कोई बोल रहा भाई ये एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो, कोई बोल रहा भाई वो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो। और भाई मैंने भी बहुत सारी ट्रिक्स लगाई भाई, दुनिया भर की चीज़ें करके देख ली, बट कुछ नहीं हुआ। फिर भाई मेरे को एक बंदा मिला INSTAGRAM पे, उसने मेरे से कहा कि भाई तेरी आईडी को मैं UNBAN करा दूंगा। एंड कसम से भाई उस टाइम तो हम लोग यार बहुत ज़्यादा दुख में होते हैं, कुछ भी समझ में नहीं आता भाई, बस यही रहता है कि हमारी आईडी कैसे भी करके हमको मिल जाए। एंड यार सिंपली मैंने उससे कॉन्टैक्ट किया एंड कुछ टाइम बाद उसने मेरे से पैसों की डिमांड करी। पहले तो मेरे को यकीन नहीं हुआ, फिर यार मैंने अपनी आईडी के लालच में आके मैंने कहा यार कोई बात नहीं यार, ज़्यादा से ज़्यादा आठ सौ रुपये तो जा रहे हैं, मैंने उसको शेयर कर दिया। भाई तुरंत बाद कम से कम दस मिनट बाद जैसे ही उसने सीन किया ना भाई तुरंत ब्लॉक कर दिया मेरे को। भाई मैं कसम से कुछ नहीं कर पाया और फिर अपने आप को ही गालियाँ देने लग गया कि भाई मैं तो एक यूट्यूबर हूँ फिर भी ऐसी गलती कर बैठा। तो भाई कहने का मतलब यही है कि अगर कोई बंदा आपसे पैसे मांगता है ना तो, तो भाई उसे पैसे बिल्कुल भी मत दो। और भाई मैं जो ट्रिक्स डालता हूँ ना आईडी UNBAN करने की, मैं उनको फेक इसलिए नहीं बोलता हूँ क्योंकि भाई वो जो जितनी भी ट्रिक्स होती है ना सारी गरेना को ही मैसेज जाने की होती है। मैं नए नए मैसेजेस नए नए मेल आपको तैयार करके देता हूँ जिसको आपको गरेना को भेजना होता है। किसी ना किसी दिन अगर आपका कोई भी मेल गरेना के मतलब समझ में आ गया जैसा आप लोग कुछ बोलते हो तो भाई आपकी आईडी उसी दिन UNBAN हो जाएगी। बट यार ये लोग क्या बोलते हैं कि कोई सी फाइल लगा लो भाई, ये वाला एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो, या भाई मेरे को पैसे ट्रांसफ़र कर दो जिससे आपकी आईडी UNBAN हो जाएगी। आप लोग खुद बताओ यार, क्या इस तरीके से कभी आपकी आईडी UNBAN हो सकती है? या फ्री फायर आपके पाँच सौ छः सौ रुपये मारकर ही आपकी आईडी UNBAN करेगा? ऐसा तो भाई फिर सारे लोग बहुत ज़्यादा ज़्यादा हैक लगाते और भाई पाँच सौ रुपये रख लेते कि बस भाई हमारी आईडी तो UNBAN हो ही जाएगी। देखो भाई ये कड़वा सच ये है कि भाई किसी की भी आईडी UNBAN कराने की ना मैं गारंटी लेता हूँ और ना लूँगा, क्योंकि भाई किसी की आईडी में हंड्रेड परसेंट श्योर होकर यहाँ पर UNBAN नहीं करा सकता हूँ, क्योंकि यार आईडी UNBAN जो है ना भाई वो मेरे हाथों में नहीं होता है। मैं तो सिर्फ गरेना को मेल कर सकता हूँ एंड आप लोगों को कोई ना कोई मैसेज दे सकता हूँ जिससे कि यार आप लोग गरेना को मैसेज करके डायरेक्टली जो है अपनी आईडी को UNBAN करा सकें। बाकी यार मैं तो आपसे यही करूँगा कि यार आप लोग भी किसी फेक स्कैम में ना फंसें। एंड भाई कुछ टाइम बाद जब मेरी आईडी UNBAN नहीं हुई ना, क्योंकि आईडी भाई मेरी तो परमानेंटली बैन हुई थी, आपकी तो भाई वो वाली हुई ना टेम्परेरी, वो एबनॉर्मल एक्टिविटीज़ करके दिखा रहा है, मेरी तो परमानेंटली बैन हो चुकी है। तो भाई मैंने तो भाई समझदारी दिखाते हुए अपनी न्यू आईडी क्रिएट करी। जितने टाइम पर मैं रोता और भाई यूट्यूबर से हेल्प मांगता, उतने टाइम पर मैंने इस आईडी में लगभग चालीस लेवल दोबारा से कर लिया है। एंड भाई एक बात मैं सीख चुका हूँ कि भाई फ्री फायर में टॉप अप मैं अब नहीं करूँगा कसम से भाई। एक ट्वेंटी नाइन वाला ड्रॉप किया है मैंने बस अपनी आईडी में, क्योंकि यार मेरी ना यार कम से कम बीस पच्चीस हज़ार की आईडी खोई है, तो मैं समझ सकता हूँ भाई आप लोग यार जब लाखों की आईडी खोई होगी तो आपको कैसा लगा होगा। तो यार अगर आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया और आप लोगों को लगा कि भाई आपके साथ भी ऐसे ही कुछ हुआ जो हम लोग यार भोलेपन में आकर यहाँ पर हैक वैक या इंजेक्टर यूज़ करके अपनी आईडी को बैन करा लेते हैं, तो भाई ऐसा कुछ मत करना, ठीक है। आगे से देखो एक बार सबक ले लिया, आगे से कुछ मत करना, क्योंकि ये फ्री फायर ऐसा नहीं है भाई जो हर किसी की आईडी को UNBAN कर दे। हमारी जगह कोई और यूट्यूबर होता ना भाई, अभी तक उसकी आईडी पाँच छः बार UNBAN कर दी होती। तो चलो यार कोई बात नहीं, लेके आऊँगा एक नए UNBAN वीडियो का SOLUTION. तब तक यार चैनल पर बने रहना, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, इंस्टा पे फॉलो नहीं किया तो फॉलो कर देना। So thank you watching it guys.